जय माता दी दोस्तों, आपका दोस्त मोहित राघव आपके साथ जुड़ गया है SA20 2023 का एक और मैच लेकर। आज डबल हेडर है। डबल हेडर में हम इस वीडियो में पहला मैच कवर करेंगे। किसके बीच है मैच? मैच है पार्ल रॉयल्स और जेएसके के बीच। पार्ल रॉयल्स राजस्थान रॉयल्स की साउथ अफ्रीकन टीम और जेएसके जोहान्सबर्ग सुपर किंग्स मतलब सीएसके की कौन सी टीम? African team. याद हो तो जब आईपीएल का पहला एडिशन हुआ था, जो पहला फाइनल हुआ था वो सीएसके और राजस्थान रॉयल्स के बीच हुआ था। तो यहाँ अफ्रीकन या कहिए SA20 league की जो पहला मैच है पार्ल रॉयल्स और सुपर किंग्स की फ्रेंचाइजीज के बीच, वो होने जा रहा है और उसी से रिलेटेड हम सारी बात वीडियो में करने जा रहे हैं। देखिए पाल्स में ये मैच होगा, होस्ट जो है वो क्या है, पार्ल रॉयल्स हैं इस मैच के। तो मैच कैसा हो सकता है, पिच कैसा खेल सकती है, कुछ आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, कुछ मैं बता दे रहा हूँ। स्क्रीन पर जो दिख रहा है उसके अलावा ये है कि पिच जो है वो स्पोर्टिंग रहेगी, थोड़ा पेसर्स को हेल्प मिलेगी, स्पिनर्स को इतनी मदद नहीं मिलेगी जितनी डरबन में हमने देखी। तो आप इस चीज को लेकर थोड़ा निश्चिंत रह सकते हैं कि जब टीम बनाए तो पेसर्स को ज्यादा लें या स्पिनर्स को ज्यादा लें। ठीक है, बैटिंग फ्रेंडली कंडीशन पूरे साउथ अफ्रीका में रहेंगी, तो खेलिए, ढंग से खेलिए, रन आ जाएंगे। प्लेइंग 11 की बात करूं अगर मैं, तो जो पार्ल रॉयल्स ने पिछले मैच में प्लेइंग 11 खिलाई थी, लगभग वही प्लेइंग 11 रहने की संभावना है। उसमें कहाँ क्या बदलाव हो सकता है उसको उसके साथ डिस्कस करते हैं। तो देखिए, विहान लुब्बे से सरप्राइजिंगली ओपन कराया। सबको लग रहा था कि जॉस बटलर और जेसन रॉय ओपन करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जेसन रॉय को नंबर 3 पे खिलाया, विहान लुब्बे से ओपन कराई। उसके कारण दो थे, एक तो लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन बन गया, प्लस विहान लुब्बे एक हार्ड हिटर की भूमिका टॉप पे आके निभा सकते हैं, इररेस्पेक्टिव कि आप उनको 5 या 6 नंबर पे खिलाओ। तो उम्मीद है कि बटलर और लुब्बे ही फिर से यहाँ स्टार्ट करने वाले हैं as a opener. 3 number Jason Roy खेलेंगे, 4 नंबर डेन विलास, फिर उसके बाद Miller, Morgan, Francisco Adams, Bjorn Fortuin, then Raymond Simmons और कोडी यूसुफ के बाद तबरेज शम्सी। एक आध प्लेयर के नाम का प्रोनाउंसिएशन मैं शायद गलत कर गया हूँ, ठीक है, क्योंकि जो लोकल प्लेयर्स हैं वहाँ के उनका नाम जुबान पे उस तरीके से अभी चढ़ा नहीं है, लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, ये 11 की टीम है जो पिछले मैच में खेली थी और उम्मीद ये कि यही 11 खेलेंगे। हाँ, एक चीज जो समझने की है वो ये कि पिछले मैच में इन्होंने 5 बॉलर यूज किए बस। कौन थे वो? तबरेज शम्सी थे, वो कोडी यूसुफ थे, वो रेमन सिमंड्स थे, वो फॉर्च्यून थे, वो एडम्स थे।
सिक्स्थ बॉलिंग ऑप्शन जो इस टीम का था वो कौन था? वो विहान लुब्बे, जिसको यूज नहीं किया गया। तो उम्मीद यह है कि विहान लुब्बे को यूज किया जाएगा इस मैच में, मतलब as a sixth bowling option जब जरूरत पड़ेगी तो विहान लुब्बे आपको दिखेंगे आते हुए। बाकी तो यही 5 गेंदबाज हैं मेन जो बॉलिंग करेंगे। तो यहाँ पे हेडेक आपके लिए गेंदबाजी में ऑप्शंस में कम से कम कम है। पाल रॉयल्स की टीम सॉर्टेड है। जेएसके यहाँ कॉम्प्लिकेशंस हैं। इसका प्लेइंग 11 देखें, पहले मैच में जानेमन मलान ने रीजा हेनरिक्स के साथ ओपनिंग की, फाफ डुप्लेसिस 3 नंबर कप्तान, 4 नंबर कैरी वेरन जो इनके विकेट कीपर है, 5 लुई ग्रेगरी, 6 डोनोवेन फेरारिया पिछले मैच के सुपरस्टार, फिर Romario Shepherd, Garton, Joseph Siboto, Phangiso. Bowling options क्या है अगर आप देखेंगे तो Gregory, Ferreira, Shepherd, Garton, Joseph, Siboto, Phangiso 7 plus Reeza Hendricks 8। Faf du Plessis wicket keeper और जमान मलान को छोड़ के, जानेमन मलान को छोड़ के 8 बॉलर्स हैं इनके पास। लेकिन डरबन की कंडीशन ऐसी हो गई थी कि जहां पे बॉलिंग फ्रेंडली मतलब स्पिन फ्रेंडली कंडीशन बन गई थी। रीजा हेनरिक्स 4 ओवर डाल के गए, डोनोवन फेरारिया 4 ओवर डाल के गए। नतीजन लुई ग्रेगरी को एक ओवर भी नहीं मिला, रोमारियो शेफर्ड को एक भी ओवर नहीं मिला, जॉर्ज गार्टन को सिर्फ एक ओवर मिला, फंगिसो ने 4 डाले। तो क्या फिर वैसी कंडीशन हो सकती है? देखिए ऐसा हो सकता है कि रीजा हेनरिक्स एक आध ओवर डालने आ जाए, डोमेन फरारिया एक आध ओवर डालने आ जाए, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि फिर से ये 4-4 ओवर डालने आ जाए, वरना तो फिर आपको इतने बैटिंग ऑप्शन बॉलिंग ऑप्शंस की आवश्यकता ही नहीं है। अगर आपके वही प्लेयर बैटिंग कर रहे हैं, वही प्लेयर बॉलिंग कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं चीजें हैं कि यहाँ पे उतनी स्पिन फ्रेंडली कंडीशन नहीं होंगी, तो फिर स्पिनर्स को उतना होगा भी नहीं कि भाई सारे ओवर स्पिनर को ही दे दो, क्योंकि रीजा को 4 दे दिए, फरेरा को 4 दे दिए, फंगिसो को 4 दे दिए, 12 वहां से आगे, और बचा कुचा काम किसने कर दिया? अल्जारी जोसेफ ने कर दिया 4 ओवर डाल के, तो 16 में तो 4 हो गए और बाकी बचे कुछ 4 में एक गार्टन, रोमारियो 0, ग्रेगरी 1 है, तो यहाँ सारे वो बट गए ओवर्स। ऐसा फिर से नहीं होगा। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि जोसेफ के साथ रोमारियो शेफर्ड, ग्रेगरी और आपका फंगिसो सिबोटो को मिलेगा। सिबोटो जिस तरीके के बॉलर मुझे पहले मैच में लगे, इनका कोटा पक्का 4 ओवर का कटेगा, जो फेरारिया या रीजा हेनरिक्स की तरफ जा सकता है। तो ये इनकी प्लेइंग 11 की कहानी है। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की अगर मैं बात करूं इस मैच से रिलेटेड तो लुई ग्रेगरी इंपॉर्टेंट प्लेयर, पिछले मैच में गेंदबाजी नहीं मिली, यहाँ मिल सकती है अगर कोई प्लेयर 5 नंबर पे बैटिंग कर रहा है, 4 ओवर डालने की क्षमता रखता है, जिसमें पावर प्ले में भी बॉलिंग कर सकता है, डेथ में भी कर सकता है, तो he is very important player. फिर अल्जारी जोसेफ वेरी इंपॉर्टेंट, फिर Reeza Hendricks, then Jos Buttler, then Codi Yusuf. तो ये 4, 5, 6 प्लेयर बहुत लाजवाब, बहुत बढ़िया, जिनका गेम कवर अच्छा रहेगा, जो ऐसे टाइम पे बैटिंग या बॉलिंग करेंगे, गेम में रहेंगे जहां आपको फैंटेसी पॉइंट ढेर सारे दिला सकते हैं। अब सीधे सीधे आ जाते हैं फैंटेसी टीम पे, लेकिन वो फैंटेसी आपको खेलने का है। तो दोस्तों विजन 11 पर खेलिए, आज ही जुड़िएगा, बहुत शानदार बहुत अच्छी ऐप है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट बॉक्स पे, टेलीग्राम पर दिया हुआ है, क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, आ जाते हैं और आ जाते हैं सीधे सीधे कहाँ आपका स्मॉल लीग टीम पे। तो स्मॉल लीग टीम देखें, 2 विकेट कीपर लेके जाओ। देखिए डैनियल डोनोवन फेरारिया जो है वो विकेट कीपिंग में लिस्ट है, मतलब वो विकेट कीपिंग भी कर लेते हैं, वो 4 ओवर गेंदबाजी करके दे देते हैं, वो बैटिंग भी कर लेते हैं। 6 नंबर पे बैटिंग ऑर्डर नीचे है, बॉलिंग 4 ओवर डाली तो गेम कवर तो इनका थोड़ा संशय में है कि फिर से सेम गेम कवर रहेगा नहीं रहेगा, लेकिन 2 ओवर कम से कम डाल सकते हैं पिछले मैच की रिपुटेशन के बेसिस पे। और 6 नंबर पे अगर पहले बैटिंग करते ही है जोहान्सबर्ग तो फिर इनकी बैटिंग आ सकती है। चेज में तो कह नहीं सकते, लेकिन बैटिंग फर्स्ट में डोनोवेन की बैटिंग आ सकती है। तो इन पे हम फाइनल डिसीजन जो लेंगे वो टॉस के बाद लेंगे, ठीक है। और टॉस के बाद वो डिसीजन टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम कैसे जुड़ना है वो आगे बताऊंगा। तो बटलर कैप्टन हो गए, श्योर हैं। डोनोवेन पे टॉस के बाद हम डिसीजन लेंगे। 3 आपका batting option Faf, David Miller, Reeza Hendricks by default choice है तीनों के तीनों, और Reeza Hendricks vice captain opening कर रहे हैं, प्लस 4 ओवर इन्होंने भी पिछले मैच में डाले थे, तो 2 ओवर वहां भी आ सकते हैं, इनके भी 1-2 ओवर का एक स्पेल आ सकता है। और डोनोवेन से ज्यादा टाइट बॉलिंग करी थी रीजा हेंड्रिक्स ने, don't forget, है ना। तो वहां जेसन रॉय स्पिन बहुत अच्छी नहीं खेलते, विहान लुब्बे परेशान होते हैं, तो कमजोरियां वहां भी हैं, इसलिए रीजा हेंड्रिक्स को एक एक्सटेंडेड स्पेल फिर से मिल सकता है 2-3 ओवर का। Vice captain. 3 allrounder Romario Shepherd batting बहुत अच्छी करी इस मैच में, बॉलिंग पक्का मिलेगी, पिछले में मिली हो ना मिली हो। विहान लुब्बे ओपन कर रहे हैं, जब जरूरत पड़ेगी 6th bowling option है इस टीम के, आ जाएंगे गेम में। उनके साथ फ्रांसिस्को एडम्स 7 नंबर बैटिंग कर रहे हैं, 4 ओवर पूरे डालेंगे। पिछले मैच में बहुत अच्छा कुछ नहीं किया, तो अंडर एस्टिमेटेड प्लेयर हैं ये, बहुत कम ओपोनेंट आपके इनको लेकर आएंगे और he is the kind of player जो आपको कभी भी क्लीन स्वीप दे देगा। तो फ्रांसिस्को एडम्स रखने हैं टीम में, ठीक है। 3 नीचे बॉलर आरोन फंगिसो, पिछले मैच में 1 विकेट लिया, 2-3 हो सकते थे अगर कैचेज ना छुटते तो। अल्जारी जोसेफ विकेट्स लिए, और कोडी यूसुफ बहुत बढ़िया डेथ बॉलर है, बहुत बढ़िया डेथ बॉलर मैं बता रहा हूँ। ऐसे आपकी स्मॉल लीग टीम बनी फैंटेसी की, इस क्रिकेट की, ठीक है। अब ग्रैंड लीग टीम, लेकिन उससे पहले आपको ज्वाइन करना टेलीग्राम चैनल, क्योंकि अपडेटेड टीम आपको वहीं मिलेगी। और उसके लिए आपको करना क्या है, बड़ा सिंपल सा स्टेप है कि लिंक पे जाइए जो डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स पे दे रखा है, क्लिक करिए और डाउनलोड कर लीजिएगा। इतना आसान सा काम आपको करना है टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए। हाँ, अगर लिंक से ज्वाइन नहीं कर पाते हो तब ये करो कि वहां से सीधे जाओ कहाँ पे, टेलीग्राम ऐप पर, वहां जाके क्रिकेटोलॉजी जो हमारे चैनल का नाम है, यूट्यूब चैनल का नाम है, उसको सर्च कर लो। जब आप क्रिकेटोलॉजी सर्च करेंगे ढेरों चैनल दिखेंगे, उसमें से ये वाला चैनल जिसकी डिटेल अभी आपकी स्क्रीन पर है उसको ज्वाइन करिएगा। यूजर नेम @mohitcricketologist जरूर क्रॉस मैच कर लें, इसके अलावा कुछ भी सोचेंगे कुछ भी करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बाकी अब ग्रैंड लीग टीम की तरफ चलते हैं। तो ग्रैंड लीग टीम जब देखेंगे आप तो यहाँ पे कुछ बदलाव मैंने किए। देखिए डोनोवन फेरारिया का मैंने बताया कि गेम कवर मैं सर्टेन नहीं हूँ टू बी ऑनेस्ट, भले उन्होंने पिछले मैच में कुछ भी किया सी, I am not certain and sure about him, तो मैंने उनको ड्रॉप किया। जॉस बटलर को वाइस कैप्टन रखा यहाँ पे, हमारी उस टीम के कैप्टन थे, वाइस कैप्टन है। डेन व्लास 4 नंबर बैटिंग करेंगे, गेम कवर अच्छा रहेगा। वेरिन बहुत बढ़िया फॉर्म में, अभी जो Australia South Africa test series हो रही थी उसमें भी वेरिन ने लगातार अच्छी फॉर्म दिखाई थी, तो बहुत अच्छे प्लेयर हैं, 4 नंबर खेल रहे हैं तो गेम कवर की कोई दिक्कत नहीं है, इनको हम टीम में रखेंगे।
3 बैटर यहाँ पे हमारे फिर से वही जो हमारी स्मॉल लीग टीम में थे, फाफ डु प्लेसिस, हेनरिक्स और मिलर, ठीक है। ऑलराउंडर सिर्फ एक और उसका नाम है लुई ग्रेगरी और वो हमारी टीम का कैप्टन रहेगा। मैंने बताया कि गेम कवर अच्छा हो सकता है लुई ग्रेगरी का, अगर अच्छा गेम कवर हो गया, अभी शुरू ही हो रहा है टूर्नामेंट, एक बढ़िया परफॉर्मेंस आपको बहुत आगे ले जाएगी ग्रैंड लीग में। तो लुई ग्रेगरी जिसको एज ए प्लेयर भी लोग पिक नहीं करेंगे क्योंकि उन्होंने पहले मैच में कुछ खास किया नहीं, यहाँ आपके अगर कैप्टनसी ऑप्शन होते हैं तो आपके लिए सोने पे सुहागा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पिच स्पिनर्स के फ्रेंडली उतनी रहनी नहीं है, मतलब पेसर्स को यहाँ मौका मिलेगा। लुई ग्रेगरी को उम्मीद है पूरे 4 ओवर मिलेंगे, 5 नंबर बैटिंग मिलेंगे। तो गेम कवर का जो 360 डिग्री ग्राफ घूम रहा है वो ये कह रहा है कि लुई ग्रेगरी से एक बड़ी परफॉर्मेंस आ सकती है, इसलिए मैं इनको कैप्टन बना के जा रहा हूँ। 4 बॉलर फगिंसो, अल्जारी जोसेफ, कोडी यूसुफ और उनके साथ Tabraiz Shamsi, always wicket taking option है तबरेज शमसी, और ये तीनों हमारी पिछली टीम में भी थे। ऐसे आपकी ग्रैंड लीग टीम बन गई। मेरी बात वीडियो में स्मॉल लीग ग्रैंड लीग सबसे रिलेटेड खत्म होती है। आज के दूसरे मैच की वीडियो भी आने वाली है, वो भी जरूर देखिएगा। और तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल दबाइए, प्यार देते रहिएगा। आपके प्यार और आपका जो सपोर्ट है वही हमारी ताकत है। मिलते रहेंगे। फिलहाल इजाजत, टाटा बाय बाय, जय माता दी।